गुड मॉर्निंग दोस्तों, कुछ प्रॉब्लम की वजह से, तबीयत ख़राब होने की वजह से वीडियो नहीं बन पा रहा था, लेकिन अब आपको कंटिन्यू वीडियो मिलेगा। आइए आज के हम पहले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो पहला क्वेश्चन हमारा जीआई टैग से है। अभी हाल ही में गमोछा, गमोछा या इसी को हम कहा कहते हैं बिहुवान को जीआई टैग मिला है। ये क्या है? एक प्रकार की तौली है, हमारे यहाँ गमछा जिसे कहते हैं, इसे जीआई टैग मिला है। ये कहाँ का है? एक स्पेशल प्रकार का चिकन करी है। अरे चिकन करी और चिकन करी नहीं, माने कि चिकन वाला, इस पे आराम से कढ़ाई उढ़ाई करी रहती है। तो ये जीआई टैग मिला है कहाँ के? असम को। एक रुमाल है, बात समझ में आया। ये जीआई टैग की बात करें, फुल फॉर्म होता है जियोग्राफिकल इंडिकेशन, हिंदी में बोले तो भौगोलिक संकेतिक। इसका एक अधिनियम आया था 1999 में, एक्ट आया था, ये भी पूछा जाता है। और इस एक्ट को लागू कब किया गया ये पूछा जाएगा, तो ये लागू किया गया था 15 सितंबर 2003 को लागू किया गया था। और पहली बार किसे जीआई टैग मिला था? तो 2004 में दार्जिलिंग के चाय को मिला था, दार्जिलिंग चाय। और आगे अगर बात करें तो ये जारी कौन करता है जीआई टैग? तो याद रखिएगा ये जारी करता है भौगोलिक, भौगोलिक संकेत रजिस्ट्री। भौगोलिक संकेत रजिस्ट्री इसे क्या करता है? जारी करता है। और ये कहाँ का है अगर आपसे पूछ ले, इसका हेडक्वार्टर कहाँ है भौगोलिक संकेत रजिस्ट्री, तो याद रखिएगा ये है चेन्नई में। चेन्नई में भारत का पहला रेल डिब्बा कारखाना भी कहाँ पे है? चेन्नई में, ये भी आपको याद रखना है। और जीआई टैग कितने साल के लिए वैध होता है? तो 10 साल तक इसकी क्या होती है? वैलिडिटी होती है, याद रखिएगा। आइए कुछ लगातार जो जीआई टैग मिले हैं उनकी चर्चा कर लेते हैं। तो अभी 2022 में सोजत मेहंदी को क्या मिला है? जीआई टैग मिला है। कहाँ का है ये सोजत मेहंदी? राजस्थान का है। और बात कर लेते हैं सरपुरिया मिठाई। सरपुरिया मिठाई को भी जीआई टैग मिला है, ये कहाँ का है? वेस्ट बंगाल का। और एक मिठाई और सरभजा मिठाई को भी क्या मिला है? जीआई टैग मिला है, ये भी कहाँ का है? वेस्ट बंगाल का है। तेजपुर की लीची को भी क्या मिल चुका है? जीआई टैग मिल चुका है। शाही लीची पूछ ले तो बताइएगा बिहार, लेकिन तेजपुर लीची पूछ ले तो असम बता दीजिएगा। शाही लीची ही बगलियाँ लिख देते हैं, अगर ये पूछे तो ये बिहार बताइएगा, असम नहीं भाई साहब। आइए और आगे बढ़ते हैं। एक मिर्ची है एडियूर मिर्ची। एडियूर मिर्च को भी जीआई टैग मिल चुका है। ये एडियूर मिर्च कहाँ पे है? तो केरल को में है। मसालों का बगीचा केरल में है, याद रखिएगा। और बात कर लेते हैं कालीन, हस्तनिर्मित कालीन को भी जीआई टैग मिला है, ये कहाँ का है? जम्मू कश्मीर को। केसर को भी जीआई टैग मिला है, ये भी कहाँ का है? जम्मू कश्मीर का है। जूडिमा जूडिमा राइस वाइन को भी क्या मिल चुका है? राइस वाइन को भी जीआई टैग मिल चुका है। ये कहाँ का है? तो ये भी भैया है असम का है, याद रखिएगा। और बात करते हैं वाडा कोलम चावल को भी जीआई टैग मिल चुका है। वाडा कोलम चावल कहाँ का है? तो ये याद रखिएगा, ये भी महाराष्ट्र का है, इसे भी जीआई टैग मिल चुका है। और अगर आपसे बात कर लेते हैं सफ़ेद प्याज को भी जीआई टैग मिल चुका है, ये भी कहाँ का है? तो ये भी महाराष्ट्र का है। ये 2022 में कुछ लगातार जीआई टैग मिले हैं जो आपके सामने हमने चर्चा किया। आइए आज के दूसरे क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आज का हमारा दूसरा क्वेश्चन है सैन्य अभ्यास से। सैन्य अभ्यास की बात करें तो अभी हाल ही में समन्वित समन्वित गश्त कॉर्पोरेट गश्त कॉर्पोरेट सैन्य अभ्यास संपन्न हुआ है। ये कहाँ पे संपन्न हुआ है, ये आपसे पूछ लिया जाएगा। तो याद रखिएगा ये सैन्य अभ्यास किसके बीच पहले हुआ है, ये देखिएगा इंडोनेशिया के बीच हुआ है। भारत और कौन सी सेना भाग ली है? भारत और इंडोनेशिया की सेना क्या की है, इसमें भाग ली है। वो भी नौसेना सैन्य अभ्यास है। किस नंबर का था? उनतालीसवें नंबर का है। ये भी आपको क्या करना है, याद रखना है। कहाँ पे हुआ है? तो याद रखिएगा ये हुआ है अंडमान निकोबार द्वीप समूह में। अंडमान निकोबार द्वीप समूह में है, याद रखिएगा। अंडमान निकोबार द्वीप समूह में एक सड़क है जो उत्तरी अंडमान से दक्षिणी अंडमान को जोड़ती है। उस नेशनल हाईवे का क्या नाम है? नेशनल हाईवे फोर है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। नेशनल हाईवे की बात आई है तो सबसे बड़ा नेशनल हाईवे कौन सा है? नेशनल हाईवे याद रखिएगा चौवालीस सबसे बड़ा नेशनल हाईवे है। ये पॉइंट आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। नेशनल हाईवे चौवालीस और नेशनल हाईवे सत्ताईस जहाँ पे दोनों आपस में काटते हैं, वो कहाँ काटते हैं? तो झांसी में काटते हैं, इसलिए झांसी को भारत का क्या कहा जाता है? चौराहा कहा जाता है। ये भी आपको याद रखना है। झांसी कहाँ पे है? अपने उत्तर प्रदेश में है। आइए और आगे बढ़ते हैं। अगर हम कुछ युद्ध अभ्यास की लगातार बात कर लेते हैं तो ब्रज प्रहार, ब्रज प्रहार सैन्य अभ्यास किसके किसके बीच होता है? अमेरिका और भारत के बीच होता है। इसका तेरहवां संस्करण संपन्न हो गया है। कहाँ पे संपन्न हुआ है? बकलोह में संपन्न हुआ है। और बकलोह कहाँ पे भैया? ये आपके कहाँ पे, ये क्या नाम है, हिमाचल प्रदेश में है। खंजर सैन्य अभ्यास भी संपन्न हुआ है। खंजर किसके किसके बीच होता है? तो भारत और किर्गिस्तान के बीच होता है। भारत और किर्गिस्तान के बीच खंजर सैन्य अभ्यास संपन्न हुआ है। कौन सा संस्करण था? नौवां संस्करण था। कहाँ पे? वहीं हिमाचल प्रदेश बकलोह में संपन्न हुआ है। अगर आपसे बात करें धर्म गार्जियन सैन्य अभ्यास, तो धर्म गार्जियन सैन्य अभ्यास जो है ये किसके बीच होता है? भारत और जापान के बीच होता है। ये कहाँ संपन्न हुआ है भैया? तो ये कर्नाटक में संपन्न हुआ है। ये भी आपको याद रखना है। वरुण सैन्य अभ्यास किसके किसके बीच होता है? तो वरुण सैन्य अभ्यास भारत और फ्रांस के बीच होता है। इसका बीसवां संस्करण संपन्न हो गया है। कहाँ पे संपन्न हुआ है? अरब सागर में संपन्न हुआ है, ये भी याद रखिएगा। अरब सागर की रानी किसे कहते हैं? कोच्चि को कहा जाता है, ये पूछा जाता है। ये अरब सागर की रानी किसे कहते हैं? कोच्चि को कहा जाता है, इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। आइए आज के हम तीसरे क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं।
आज का तीसरा क्वेश्चन हमारा क्या है? इंडिया वाटर इम्पैक्ट समिट अभी हाल ही में संपन्न हुआ है। इंडिया वाटर इम्पैक्ट समिट 2022 कहाँ हुआ? तो इंडिया वाटर इम्पैक्ट समिट 2022 कहाँ पे हुआ है? तो याद रखिएगा ये अभी इसका सातवां संस्करण संपन्न हुआ है। कहाँ पे हुआ भैया? दिल्ली में इसका सातवां संस्करण क्या हुआ है? संपन्न हुआ है। किस मंत्रालय ने के अधीन था ये? अगर आपसे पूछ ले तो मंत्रालय वाटर है, दिख ही रहा होगा, तो जल शक्ति मंत्रालय ने इसको लॉन्च किया है। जल शक्ति मंत्रालय के अधीन ये संपन्न हुआ है। अगर जल शक्ति मंत्रालय के मंत्री पूछ ले तो गजेंद्र सिंह शेखावत आप बता दीजिएगा। कौन भैया? गजेंद्र गजेंद्र सिंह शेखावत ये क्या है? जल शक्ति मंत्री हैं, इंपॉर्टेंट हो जाता है। और बात कर लेते हैं तो इसमें जो है जो फाइव पी प्लान पे बात किया गया। फाइव पी प्लान क्या है? पीपल है, फाइव पी का मतलब पीपल्स है, पॉलिसी है, प्लान है, प्रोग्राम है और एक प्रोजेक्ट है। इतनी बातों पे जल को किस तरीके से बचाया जाए, नदी को किस तरीके से जोड़ा जाए, इन सभी बातों पे इसमें बात की गई है। इसलिए इसे फाइव पी प्लान कहा गया है। पीपल्स, पॉलिसी, प्लान, प्रोग्राम और प्रोजेक्ट, ये पॉइंट आपको याद रखना है। आइए आज के हम चौथे क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। और चौथा क्वेश्चन हमारा यही है, अभी हाल ही में नेत्रहीन आपका क्रिकेट टूर्नामेंट संपन्न हुआ है, तो नेत्रहीन जो आपका टी ट्वेंटी विश्व कप है ये किसने जीता है? आइए निपटाते हैं इन भाई को भी। नेत्रहीन टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप किसने जीता? तो नेत्रहीन टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप ये किसने जीता है? तो याद रखिएगा ये भारत जीता है लगातार तीसरी बार। भारत लगातार तीसरी बार ये खिताब अपने नाम कर चुका है, लगातार तीसरी बार। और अगर आपसे बात करें कब कब बार बार भारत जीता है, तो एक बार 2012 में हुआ था तब जीता था, एक बार 2017 में हुआ तब जीता है, और एक बार 2022 में हुआ तब जीता है। लगातार तीनों बार भारत जीता है और ये तीनों के तीनों मैच कहाँ हुए थे? भारत में। ये जो है इसका आयोजन किस स्टेडियम में किया गया? बंगलुरु में किया गया। और बंगलुरु में कहाँ? यम चिन्ना स्वामी स्टेडियम में किया गया। ये भी आपसे पूछा जा सकता है, यम चिन्ना स्वामी स्टेडियम में ये मैच का आयोजन किया गया। ये पॉइंट आपको याद रखना है। और अगर आपसे बात कर लेते हैं 2023 वाला, 2023 का नेत्रहीन टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप कहाँ होगा भैया? पाकिस्तान में होगा। कितनी टीमें इसमें भाग ली थी इस बार? तो छह टीमें भाग ली थी। एक हम खुद हमारा देश भारत, दूसरा देश है नेपाल, तीसरा देश है श्रीलंका, चौथा देश है ऑस्ट्रेलिया, पांचवा देश है बांग्लादेश, बांग्लादेश है, और एक देश और है दक्षिण अफ्रीका। I think total छः देश हो गए, इंडिया, नेपाल, श्रीलंका, ऑस्ट्रेलिया, बांग्लादेश और दक्षिण अफ्रीका। ये टोटल छः देश इस मैच में क्या किए हैं, भाग लिए हैं। अभी हाल ही में पुरुष टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप भी क्या हुआ है, पुरुष टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप भी क्या हुआ है, संपन्न हुआ है। पुरुष टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप कौन जीता है? अस्ट, सॉरी, इंग्लैंड ने जीता है। किसको हरा करके? पाकिस्तान को हरा करके ये टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप जीत चुका है। कौन? इंग्लैंड। ये अब ये टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का और ओडीआई का क्या है, चैंपियन है। ओडीआई मतलब एक दिवसीय और टी ट्वेंटी दोनों का क्या है, इंग्लैंड चैंपियन है, अभी हाल ही में जीत चुका है। ये पॉइंट आपको याद रखना है। आइए, और ये टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप कहाँ हुआ था? तो इस बार का टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप ऑस्ट्रेलिया में हो रहा था, ये भी आपसे पूछा जा सकता है। आइए हम अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, अगले पॉइंट की ओर चर्चा करते हैं। अगर आपसे बात कर लेते हैं, अभी हाल ही में एक आदमी है जिनका नाम आपको हम बता देते हैं, लियो, लियो वराडकर। लियो वराडकर किस देश के प्रधानमंत्री बने हैं, किस देश के पीएम बने हैं, ये आपसे पूछा जा सकता है। तो लियो वराडकर किस देश के प्रधानमंत्री बने हैं? तो याद रखिएगा आयरलैंड के ये प्रधानमंत्री बने हैं। कौन? लियो वराडकर आयरलैंड के प्रधानमंत्री बने हैं। अगर आपसे बात कर लेते हैं, ये पहले गे प्रधानमंत्री हैं, पहले गे प्रधानमंत्री हैं कहाँ के? आयरलैंड के। ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। अगर आपसे आयरलैंड की बात कर लेते हैं तो आयरलैंड की राजधानी क्या है? डबलिन। आयरलैंड की राजधानी हो गई डबलिन। इसकी मुद्रा की बात कर लेते हैं तो मुद्रा है यूरो। अगर इसकी संसद की बात कर लेते हैं तो संसद है चटास। क्या नाम है भैया? ओरियो चटास। ओरियो चटास इसके संसद का नाम है। अगर आपसे पूछे किस देश के, किस देश में सबसे नवीनतम संविधान लागू किया गया है तो ये नेपाल है, याद रखिएगा, ये भी एग्जाम में पूछा जा सकता है। कुछ प्रधानमंत्री की बात करें, अभी हाल ही में भारतीय मूल के हैं ऋषि सुनक। ऋषि सुनक जो हैं ये किस देश के प्रधानमंत्री बने हैं? तो याद रखिएगा ब्रिटेन के प्रधानमंत्री बने हैं ऋषि सुनक, ये भारतीय मूल के हैं। और अगर आपसे बात कर लेते हैं एंटोनियो कोस्टा, एंटोनियो कोस्टा किस देश के प्रधानमंत्री बने हैं? तो याद रखिएगा ये भी बने हैं पुर्तगाल के प्रधानमंत्री एंटोनियो कोस्टा, ये प्रधान, ये पुर्तगाल के बने हैं। आइए और हम आगे चर्चा करते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है, अभी हाल ही में हार्वर्ड यूनिवर्सिटी चर्चा में आ चुकी थी। हार्वर्ड यूनिवर्सिटी चर्चा में है, क्यों चर्चा में है? आइए चर्चा वाली बात को हम चर्चा भी कर लेते हैं। तो अभी इसकी पहली अश्वेत महिला अध्यक्ष बनी है। हार्वर्ड यूनिवर्सिटी की पहली अश्वेत महिला अध्यक्ष कौन बनी है, इसलिए ये चर्चा में आ चुका है। तो पहली महिला कौन बनी है? याद रखिएगा क्लाउडिन, क्लाउडिन गे बनी है। ये पहली महिला अध्यक्ष, वो भी अश्वेत, ये लाइन आपके लिए इंपॉर्टेंट है, अश्वेत बनी है अमेरिका में। और ये किस नंबर की है? तीसवीं नंबर की है, याद रखिएगा। ये हार्वर्ड यूनिवर्सिटी कहाँ है आपसे पूछ ले तो याद रखिएगा ये अमेरिका में हार्वर्ड यूनिवर्सिटी। अश्वेत की बात आई है तो आपको पता होगा अमेरिका की पहली महिला पहली महिला उपराष्ट्रपति जो है, अश्वेत महिला उपराष्ट्रपति कौन बनी है? तो कमला हैरिस जो है अमेरिका की पहली महिला उपराष्ट्रपति अश्वेत है। ये लाइन आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाती है, ये भी भारतीय मूल की है। आइए कुछ दो तीन चर्चा कर लेते हैं जो नई अभी हाल ही में नियुक्ति हुई है। जैसे अगर आपसे नियुक्ति की बात करें तो सबसे पहले नियुक्ति में बात करेंगे हॉकी इंडिया के अध्यक्ष कौन बने हैं। हॉकी इंडिया के अध्यक्ष कौन बने हैं? तो ये बने हैं दिलीप टर्की बनी है। दिलीप टर्की बने हैं हॉकी इंडिया के अध्यक्ष। हॉकी इंडिया के जो कोच हैं ग्राहम रीड है, आप याद रखिएगा। नीति आयोग के अध्यक्ष उपाध्यक्ष कौन बने हैं? नीति आयोग के उपाध्यक्ष कौन बने हैं? और ये अध्यक्ष है, याद रखिएगा। नीति आयोग के उपाध्यक्ष बने हैं सुमन के बेरी। सुमन के बेरी ये उपाध्यक्ष है। नीति आयोग की स्थापना 2015 में हुई थी। National Institution for Transforming in India इसका फुल फॉर्म है। ये पंचवर्षीय योजना का स्थान लिया है। अगर आपसे बात करें डीआरडीओ के अध्यक्ष कौन बने हैं तो याद रखिएगा Samir V Kamat. Samir V Kamat DRDO के क्या बने हैं? अध्यक्ष बने हैं। और बात कर लेते हैं अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ के अध्यक्ष कौन बने, इंपॉर्टेंट है ये। अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ के अध्यक्ष, अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ के अध्यक्ष कौन बने हैं तो याद रखिएगा मोहम्मद तैयब इकराम बने हैं। मोहम्मद तैयब इकराम बने हैं हॉकी इंडिया के अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ के अध्यक्ष। आइए हम कुछ बात कर लेते हैं, दिसंबर का मंथ चल रहा है, दिसंबर में कौन कौन से दिवस मनाए जाते हैं उनकी चर्चा कर लेते हैं। इंपॉर्टेंट, पूरा नहीं, दिसंबर के इंपॉर्टेंट दिवस की चर्चा कर लिया जाता है। तो एक दिसंबर को क्या मनाया गया? तो विश्व एड्स दिवस मनाया गया। विश्व एड्स दिवस एक दिसंबर को मनाया गया। दो दिसंबर को क्या मनाया गया? कंप्यूटर साक्षरता दिवस मनाया गया। कंप्यूटर साक्षरता दिवस मनाया गया कब भैया? दो दिसंबर को मनाया गया। और बात कर लेते हैं चार दिसंबर को क्या मनाए? नौसेना दिवस हम मनाते हैं, अपने सेना का दिवस मनाते हैं नौसेना दिवस। और बात कर लेते हैं दस दिसंबर को क्या मनाया गया? अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार दिवस मनाए। अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार दिवस मनाए कब? दस दिसंबर को। मानवाधिकार हमें कौन प्रदान करता है? यूएनओ का चार्टर प्रदान करता है, जिसमें कितने अनुच्छेद हैं? तीस अनुच्छेद है, ये आपको याद रखना है। आइए और बात कर लेते हैं दस दिसंबर के बाद अट्ठारह दिसंबर को। अट्ठारह दिसंबर को क्या मनाया गया? तो याद रखिएगा राष्ट्रीय अल्पसंख्यक दिवस मनाया गया। राष्ट्रीय अल्पसंख्यक दिवस मनाया गया है अट्ठारह दिसंबर को। उन्नीस दिसंबर को क्या मनाया भैया? गोवा मुक्ति दिवस मनाए। उन्नीस दिसंबर उन्नीस सौ को गोवा क्या हुआ था? पुर्तगाल से आज़ाद हुआ था और उन्नीस सौ इकसठ में, उन्नीस सौ बासठ में इसे केंद्र शासित बनाया गया। उन्नीस सौ सत्तासी में इसे पूर्ण राज्य का क्या बना? दर्जा दिया गया। ये पॉइंट आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। 22 दिसंबर को क्या मनाया गया? राष्ट्रीय गणित दिवस मनाया गया। राष्ट्रीय गणित दिवस कब मनाया गया? 22 दिसंबर को मनाया जाता है। 23 दिसंबर को क्या मनाया गया भैया? किसान दिवस मनाया गया। कब? 23 दिसंबर को किसान दिवस मनाया जाता है। और बात कर लेते हैं 24 दिसंबर को क्या मनाया गया? राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस मनाया गया है। 24 दिसंबर को राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस है। और बात कर लेते हैं 25 दिसंबर को क्या मनाया जाता है? सुशासन दिवस मनाया जाता है, गुड गवर्नेंस डे मनाया जाता है इस दिन। और बात कर लेते हैं उनतीस दिसंबर को क्या मनाया जाता है? अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस मनाया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस मनाया गया कब? उनतीस दिसंबर को। तो ये रहा आज का हमारा करंट अफेयर। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ शेयर, सब्सक्राइब और लाइक कीजिएगा। Thank you, धन्यवाद दोस्तों।